इस वीडियो में हम एक नए वर्टेक्सएफएक्स प्लगइन को Disparity Oscillator डीओ इंडिकेटर पर चर्चा करने जा रहे हैं। Disparity Oscillator वर्टेक्सएफएक्स क्लाइंट-साइड संकेतक प्रवृत्ति थकावट और उलट की पहचान करने के लिए उपयोगी है। Disparity Oscillator डीओ संकेतक सापेक्ष मोमेंटम आरएम संकेतक की भिन्नता का उपयोग करता है और कीमत में सापेक्ष परिवर्तन यह पहचानने के लिए करता है कि वर्तमान प्रवृत्ति अभी भी मजबूत है या थकावट के करीब है। यह संकेतक सापेक्ष गति की गणना करने के लिए एक anchor बार का भी उपयोग करता है जिसे बाद में एकत्र किया जाता है। जब स्क्रिप्ट चार्ट से जुड़ी होती है, तो पहले चरण में हम डिस्पैरिटी पीरियड अवधि की गणना करते हैं, जो कि पीरियड पैरामीटर पर इनपुट आयतन एक दशमलव पाँच गुना है, जो निकटतम अभिन्न मान पर आधारित है। वर्तमान मोमबत्तियों से पहले जो बार असमानता वाली मोमबत्तियां हैं, उसे anchor बार कहा जाता है। दूसरे चरण में, हम anchor बार के बंद से वर्तमान बंद को घटाकर असमानता अनुपात की गणना करते हैं, और anchor बार के बंद द्वारा इसे विभाजित करते हैं। यह प्रक्रिया हाल ही में पीरियड मोमबत्तियों के लिए दोहराई गई है। अंत में, डीओ मान प्राप्त करने के लिए सभी असमानता अनुपातों की राशि को पीरियड द्वारा गणना और विभाजित किया जाता है। आदर्श रूप से, डीओ का उपयोग एमएसीडी या स्टोकैस्टिक ऑसिलेटर्स जैसे अन्य ट्रेंडिंग या ऑसिलेटर संकेतक के साथ किया जाना चाहिए। डीओ का उपयोग करने के लिए अंगूठे का व्यापारिक नियम लॉन्ग अवधि में है जब डीओ शून्य से नीचे चला गया है। स्टॉप लॉस को निकटतम स्विंग लो के नीचे रखा जा सकता है और यह शॉर्ट में प्रवेश करता है जब डीओ शून्य से ऊपर निकल जाता है। स्टॉप लॉस को निकटतम स्विंग उच्च के ऊपर रखा जा सकता है। चार्ट में एक मंदी सेटअप और दो तेजी सेटअप चिन्हित है। एक मंदी सेटअप तब होता है जब डीओ शून्य से ऊपर की चोटियों और गिरने लगती है। इसी तरह, तेजी का सेटअप तब होता है जब डीओ शून्य से नीचे निकल जाता है और ऊपर उठने लगता है। चोटियों या बॉटम्स को न्यूट्रल जीरो लाइन से जितना दूर करेंगे, मजबूत रिवर्सल की संभावना उतनी ही ज्यादा होती है।